जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gyan RBL में। दोस्तों आपको पता है आपके पेट के एग्जाम लगे हुए हैं और हम पेट की रेगुलर क्लासेस लेकर के आ रहे हैं। तो आज हम उसी उपलक्ष्य में दोस्तों हिस्ट्री का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक मौर्य वंश के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, किसके बारे में? मौर्य वंश के बारे में डिस्कस करेंगे। उसके पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बता दूं कि साथियों इस बार जो आपकी वैकेंसी है जिसके लिए आपने फॉर्म भी भर दिया होगा अड़तीस सौ इकतीस पदों के लिए Junior Assistant 2023 के लिए। आपको बता दें इसके लिए हमने एक पेड बैच लॉन्च किया है दोस्तों सफलता 2.0 के नाम से, और इसका मात्र प्राइस दोस्तों कितना है, तीन सौ निन्यानवे रुपये में आपको संपूर्ण कोर्स मिल जाएगा। ठीक है, तो कहाँ मिलेगा? तो आपको हमारे Gyan RBL ऐप को डाउनलोड करना होगा, वहाँ पे जाएंगे तो आपको सफलता 2.0 के नाम से मिल जाएगा। और दोस्तों अगर किसी प्रकार की जानकारी चाहिए दोस्तों इस नंबर पर हमें व्हाट्सअप करके या फिर कॉल करके पता कर सकते हैं, ठीक, इसके बारे में। ठीक है, और आपको बता दें इसमें दोस्तों आपको सारी चीज़ें मिलने वाली हैं, संपूर्ण कोर्स आपको कराने वाले हैं। जिसमें दोस्तों इसकी खास बात क्या है कि इसमें दो टीचर खुद ही दोस्तों आपको Junior Assistant सेलेक्टेड मिलने वाले हैं, संजीव सर और संदीप सर। ठीक है, इसके अलावा विवेक सर को आप जानते होंगे दोस्तों एमटीएस में सेलेक्टेड है। ठीक है, इसको छोड़कर दोस्तों ये गुड्स गार्ड ज्वाइन कर रहे हैं। ठीक है, उसके अलावा संदीप सर आपको पता है साइंस के बहुत ही अच्छे टीचर हैं। तो आपको ये सब चीज़ें मिलने वाला है मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपये में। तो जल्दी दोस्तों ज्वाइन कर सकते हैं हमारे इस बैच को। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें समर्पण बैच है एक, जिसमें रेडियो ऑपरेटर की अगर आप पढ़ना चाहते हैं दोस्तों, देखिए हेड ऑपरेटर हो चाहे असिस्टेंट ऑपरेटर चाहे वर्कशॉप, ठीक है, इन सभी के लिए दोस्तों आपको मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपये में दोस्तों तीनों के लिए, चाहे हेड ऑपरेटर हो चाहे दोस्तों आपका असिस्टेंट ऑपरेटर हो चाहे वर्कशॉप हो, तीनों की तीनों क्लासेस दोस्तों आपको मिल जाएंगी। ठीक है, मात्र तीन सौ निन्यानवे दोस्तों तीनों एग्जाम के लिए। ठीक है, इसमें दोस्तों मैं एक चीज़ और बता दूं कि इसमें मैथ और रीजनिंग आपको पढ़ाई नहीं जाएगी। ठीक है, तो इसके साथ भी आप जुड़ सकते हैं। किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम अगर आ रही दोस्तों इन दोनों में तो आप हमारे इस नंबर दोस्तों पता कर सकते हैं। ठीक है, आप साइंस की क्लासेस दोस्तों लगभग लगभग दोस्तों इनमें कंप्लीट भी हो चुकी है फिफ्टी परसेंट। ठीक है, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो साथियों देखिए हम पढ़ रहे थे भारतीय इतिहास, और भारतीय इतिहास में हमने कौन कौन से टॉपिक देख लिया, सिंधु घाटी सभ्यता देख लिया, वैदिक संस्कृति देख ली दूसरे में, तीसरे में हमने बौद्ध धर्म देखा, चौथे में हमने जैन धर्म देखा, और ये पांचवा वीडियो आज हम मौर्य वंश मूलतः दोस्तों अशोक सम्राट के बारे में विधिवत तरीके से देखेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये टॉपिक, क्या, मौर्य वंश के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, चलिए देखते हैं साथियों आज का हमारा जो मेन टॉपिक दोस्तों मौर्य वंश। तो आज हम मौर्य वंश के बारे में बहुत ही शानदार तरीके से देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। देखिए अगर आपसे पूछेगा मौर्य वंश दोस्तों कब से कब तक रहा है, तो 322 ईसा पूर्व से लेकर के एक सौ पचासी ईसा पूर्व तक दोस्तों मौर्य वंश रहा है, ठीक है। 322 ईसा पूर्व से लेकर के एक सौ पचासी ईसा पूर्व तक दोस्तों मौर्य वंश रहा है। आपको पता होगा कि इसके संस्थापक दोस्तों कौन थे? चंद्रगुप्त मौर्य थे। और इसके अंतिम शासक कौन हुए? तो दोस्तों बृहद्रथ हुए। तो यहीं से क्वेश्चन आपके बन जाते हैं, तो इसके बारे में चलिए देखते हैं, ठीक है। चलिए अब दोस्तों मौर्य वंश की अगर हम बात करते हैं तो मौर्य वंश के संस्थापक कौन होंगे? चंद्रगुप्त मौर्य जी होंगे। कौन होंगे? चंद्रगुप्त मौर्य जी होंगे। दोस्तों यही क्वेश्चन आपके यूपीएसआई 2021 में पूछा गया है, एसएससी सीजीएल दोस्तों 2018 में पूछा गया कि मौर्य वंश के संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों कौन होंगे? चंद्रगुप्त मौर्य जी, ठीक है। आपको बता दें कि चंद्रगुप्त मौर्य ने अंतिम नंद शासक दोस्तों घनानंद को पराजित करके दोस्तों मौर्य वंश की नींव डाली थी। आपको बता दें इसमें दोस्तों चाणक्य का सबसे बड़ा रोल था। इनके गुरु कौन थे? चाणक्य की सहायता से दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य ने नंद वंश के अंतिम शासक घनानंद को पराजित करके मौर्य वंश की नींव डाली। दोस्तों ये क्वेश्चन आपके आरआरबी ग्रुप डी में पूछा गया क्वेश्चन, ठीक है। उसके अलावा बता दूं कि चंद्रगुप्त के गुरु कौन थे? विष्णुगुप्त। विष्णुगुप्त को भी चाणक्य ही को ही कहते हैं दोस्तों। विष्णुगुप्त, चाणक्य, ये सभी चाणक्य के ही नाम है दोस्तों। ये देखिए आपको बता दें कि एसएससी सीजीएल में दोस्तों पूछा गया 2022 में क्वेश्चन, 20 में क्वेश्चन था कि चंद्रगुप्त के गुरु कौन थे, वहां पर दोस्तों चाणक्य नहीं था ऑप्शन में। अभी देखिए आपको मान लिया दोस्तों चाणक्य ही पता है, इनका और नेम नहीं पता दोस्तों, आपको कंफ्यूजन हो जाता है, फिर आप नहीं करवाते ना। इसलिए दोस्तों याद रखेंगे कि चंद्रगुप्त के गुरु चाहे चाणक्य बोले चाहे विष्णुगुप्त बोले, ठीक है, ये सभी सभी चाहे कौटिल्य बोले तो वो सभी सभी क्या हैं, एक ही हैं, ठीक है। चलिए आप दोस्तों मैं बता दूं कि जो आचार्य चाणक्य दोस्तों उनकी पुस्तक है अर्थशास्त्र। क्या है? अर्थशास्त्र दोस्तों, जो कि किससे संबंधित है? वो राजनीति संबंधित दोस्तों, रुपए पैसों से बिल्कुल संबंध नहीं उसका। तो दोस्तों बहुत बार पूछेगा कि अर्थशास्त्र किसकी पुस्तक है? चाणक्य की है। अर्थशास्त्र का संबंध किससे है? तो राजनीति शास्त्र से, ठीक, राजनीति से दोस्तों संबंध था, यानी अर्थशास्त्र में इन्होंने राजनीति का वर्णन किया है। ये क्वेश्चन भी याद कर लेंगे। तो चलिए जो पहले दोस्तों शासक हुए मौर्य वंश के, जिनका नाम था चंद्रगुप्त मौर्य, उनके बारे में पढ़ते हैं। 322 ईसा पूर्व से लेकर के दो सौ अट्ठानबे ईसा पूर्व तक इनका कार्यकाल रहा। अब दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य को किस किस नाम से जानते हैं दोस्तों? इनके अन्य नाम क्या हैं? तो भारत का मुक्तिदाता बोलते हैं, एंड्रोकोट्स बोलते हैं और सैंडोकोट्स बोलते हैं। याद रखेंगे, आपसे पूछेगा कि भारत का मुक्तिदाता किसको कहते हैं? तो चंद्रगुप्त मौर्य को बोलते हैं। भारत का मुक्तिदाता किसको कहते हैं? चंद्रगुप्त मौर्य को। एंड्रोकोट्स किसको कहते हैं? चंद्रगुप्त को, ठीक है। और सैंडोकोट्स किसको कहते हैं? चंद्रगुप्त को। इनकी राजधानी क्या थी दोस्तों? तो पाटलिपुत्र। आपसे पूछेगा मौर्य वंश की राजधानी क्या थी दोस्तों? तो पाटलिपुत्र थी, है ना, पाटलिपुत्र, ठीक है। ये आपका एसएससी जीडी और एसएससी सीजीएल में पूछा गया क्वेश्चन कि मौर्य वंश की राजधानी क्या थी दोस्तों, या फिर चंद्रगुप्त मौर्य ने किसको राजधानी बनाई थी? तो पाटलिपुत्र को, ठीक है। चलिए इनके प्रधानमंत्री कौन से? देखो क्वेश्चन कई बार पूछा गया, अभी आपके वीडियो 2018 में पूछा गया था क्या कि दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री कौन थे? चाणक्य थे। अब देखिए चाणक्य के नाम कौन कौन से हैं दोस्तों, आप चाणक्य कह लो या विष्णुगुप्त कह लो या फिर कौटिल्य कह लो दोस्तों, या फिर भारत का मैकियावेली कहते हैं। अब देखिए मैकियावेली क्यों कहते हैं, क्योंकि देखिए मैकियावेली ने एक रचना लिखी थी प्रिंस, द प्रिंस, ठीक है, द प्रिंस, वो दोस्तों किससे मिल रही है? आपके अर्थशास्त्र, इसीलिए दोस्तों इनकी तुलना मैकियावेली से कर दी गई। तो भारत का मैकियावेली किसको कहते हैं? चाणक्य को। कौटिल्य किसको कहते हैं? चाणक्य को। विष्णुगुप्त किसको कहते हैं? चाणक्य को ही कहते हैं। ये भी आप इनके नाम याद रख लेंगे, ठीक है। चलिए अब आपको बता दें दोस्तों क्या होता है कि 305 ईसा पूर्व में क्या होता है, यूनान के एक शासक होते हैं जिसका नाम था सेल्यूकस निकेटर। देखिए 305 ईस्वी में क्या होता है, यूनान के एक शासक होते हैं सेल्यूकस निकेटर को दोस्तों पराजित किया। किसने किया? चंद्रगुप्त मौर्य ने 305 ईस्वी में यूनान के शासक सेल्यूकस निकेटर को दोस्तों पराजित किया। अब इस युद्ध में पराजित होने के बाद सेल्यूकस ने अपनी बेटी हेलेना की शादी चंद्रगुप्त मौर्य से करवा दी। देखिए जब जो सेल्यूकस निकेटर था वो पराजित हो गया दोस्तों, उन्होंने सोचा कि क्या करें, हम अपनी बेटी की शादी ना किससे करवा दें, चंद्रगुप्त मौर्य से, ठीक है। तो चंद्रगुप्त मौर्य भी सब चीजें भूल जाएगा, ठीक है। तो आपको बता दें जब हेलेना की शादी दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य से कराई और चंद्रगुप्त मौर्य दोस्तों उन्होंने दहेज में दोस्तों क्या कह दिया, काबुल, काबुल, कांधार, मकरान और हैरात प्रांत को क्या किया, किसने, सेल्यूकस निकेटर ने चंद्रगुप्त मौर्य को दहेज स्वरूप दिया। देखिए पहली चीज तो बिटिया दी जिसका नाम हेलेना था। देखिए दहेज प्रथा कब से प्रचलित थी, ठीक है। तो उसी समय दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य को क्या दिया, हेलेना पहले चीज तो अपनी बेटी दे दी, उसके अलावा दहेज स्वरूप दोस्तों कांधार, काबुल, मकरान और हैरात प्रांत भी इनको दे दिए, ठीक है। और आपको बता दें दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में सेल्यूकस निकेटर ने दोस्तों अपना राजपूत में राजदूत दोस्तों क्या भेजा, मेगस्थनीज, ठीक है, मेगस्थनीज को भेजा था दोस्तों। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कि दोस्तों मेगस्थनीज किसके दरबार में आया था, तो Chandragupta Maurya. Most important question है, याद रखिएगा, ठीक है। जिसने दोस्तों भारत में रह करके इंडिका नामक पुस्तक लिखी। दोस्तों इंडिका किसकी रचना है, बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों मेगस्थनीज को आप मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा कि चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में कौन आया, तो मेगस्थनीज आया। मेगस्थनीज ने दोस्तों क्या लिखा, तो इंडिका नामक पुस्तक लिखी। और यही क्वेश्चन आपके UPSSSC PET 2021 में पूछा गया। देखिए पेट 2021 में पूछा गया, आरआरबी ग्रुप डी में पूछा गया, एमपीपीसी दोस्तों 2015 में पूछा गया, यूपीपीसी 2017 में भी पूछा गया। तो यहाँ से दोस्तों याद रखेंगे कि मेगस्थनीज किसके दरबार में आया, तो चंद्रगुप्त मौर्य के। देखिए चंद्रगुप्त मौर्य मेगस्थनीज, मौर्य मेगस्थनीज ना, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में कौन आया, मेगस्थनीज आया। कौन सी पुस्तक लिखी, इंडिका, ठीक है। चलिए अब आपको और बता दूं मैं देखिए मेगस्थनीज के अनुसार चंद्रगुप्त के रक्षक शाही जुलूसों के दौरान दोस्तों सोने व चांदी सजाए हुए हाथियों पर सवारी करते थे। दोस्तों आपको बता दिए क्वेश्चन आपके एसएससी जीडी में पूछा गया था कि दोस्तों है ना, कि दोस्तों चंद्र मेगस्थनीज के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य के रक्षक शाही जुलूसों से दौरान सोने व चांदी सजाए गए दोस्तों, फिर स्पेस था की सवारी करते थे किसकी, हाथियों की, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपके किसमें आया है दोस्तों, आपके एसएससी जीडी 2022 यानी लेटेस्ट पेपर में पूछा गया। अगला है मेगस्थनीज के अनुसार दोस्तों पाटलिपुत्र में कुल कितने द्वार थे, चौसठ द्वार थे। दोस्तों जो मेगस्थनीज दोस्तों इंडिका नामक पुस्तक लिखी उसमें इन्होंने पाटलिपुत्र में कितने द्वार बताए, चौसठ द्वार बताए कि चौसठ क्या थे, दरवाजे थे, ठीक है। चलिए, और ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने व्यापक विजय प्राप्त कर प्रथम अखिल भारतीय साम्राज्य की स्थापना की। दोस्तों प्रथम अखिल भारतीय साम्राज्य की स्थापना की, बहुत बड़ा विस्तार कर दिया भारत का, ठीक है। ये भी आपके आरआरबी ग्रुप डी में पूछा गया क्वेश्चन। और चंद्रगुप्त मौर्य ने दक्कन पर भी विजय प्राप्त की थी दोस्तों, ये भी याद रखेंगे एसएससी सीएचएसएल 2021 में पूछा गया, चंद्रगुप्त मौर्य ने दक्कन पर भी विजय प्राप्त कर ली, ठीक है। चलिए अब दोस्तों एक शिलालेख है, क्या नाम जिसका एक अभिलेख है दोस्तों, रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख। दोस्तों रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख आपको बता दें कि सौराष्ट्र गुजरात को जीता था। इसका दोस्तों इसमें क्या बताया गया कि दोस्तों इसने सौराष्ट्र गुजरात को जीता था, ठीक है। और इसके राज्यपाल पुष्यगुप्त ने, ठीक है, यानी कि इनके जो राज्यपाल थे चंद्रगुप्त मौर्य के दोस्तों, ठीक है, कौन थे, पुष्यगुप्त। इन्होंने सुदर्शन झील का निर्माण किया। दोस्तों ये आपके आरआरबी ग्रुप डी में पूछा गया। देखिए सुदर्शन झील का संबंध किस अभिलेख से है, तो रुद्रदामन जूनागढ़ अभिलेख से, ठीक है। तो याद रखेंगे सुदर्शन झील का निर्माण किसने करवाया, तो दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य के जो दोस्तों राज्यपाल थे पुष्यगुप्त ने करवाया, ठीक है। याद रखेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे भी गए हैं, ठीक है। चलिए और आपको बता दें दोस्तों ये जो अभिलेख है ना, कौन सा, जूनागढ़ अभिलेख, ये दोस्तों संस्कृत भाषा में जारी होने वाला पहला अभिलेख है। याद रखेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट एसएससी जीडी 2022 से पूछा गया कि संस्कृत भाषा में जारी होने वाला पहला अभिलेख कौन सा था, तो रुद्रदामन या फिर जूनागढ़ अभिलेख, ठीक है। चलिए अब आपको बता दें दोस्तों जैन भिक्षुक भद्रबाहु के प्रभाव में आकर दोस्तों ये क्या करते हैं, अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपना लेते हैं। दोस्तों कौन, चंद्रगुप्त मौर्य। जैन भिक्षुक भद्रबाहु के प्रभाव में आकर ये जैन धर्म में परिवर्तित हो जाते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि एसएससी जीडी 2018 में क्वेश्चन पूछा गया। और आपको बता दें कि परिशिष्ट पर्वन, ठीक है, नामक, समझिएगा, परिशिष्ट पर्वन नामक जैन ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य के जैन धर्म अपनाने का उल्लेख मिलता है। ये आपके एसएससी सीपीओ 2020 में पूछा गया कि जैन धर्म अपनाने का दोस्तों उल्लेख किसमें मिलता है, तो परिशिष्ट पर्वन नामक जैन ग्रंथ में दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य के जैन धर्म को अपनाने की बातें बताई गई है, ठीक है। और एक चीज और याद रखें दोस्तों, ये क्वेश्चन आपके लिए एवरग्रीन क्वेश्चन है, ठीक है। दो सौ अट्ठानबे ईसा पूर्व में क्या होता है, कर्नाटक के श्रवण बेलगोला नामक स्थान पर संलेखना संथारा विधि द्वारा दोस्तों तैंतालीस दिनों में दोस्तों अपने प्राणों को त्याग देते हैं। ये संलेखना है या संथारा विधि का होता है दोस्तों जैन धर्म के होता है कि आप आ, अंतिम समय में क्या करिए, भूखे प्यासे होकर दोस्तों संलेखना, देखिए भूखे प्यासे मतलब बिना कुछ खाए पिए दोस्तों अपने प्राणों को त्याग देना, यही संलेखना या संथारा विधि कहलाती है। तो याद रखेंगे इसी विधि द्वारा इसी विधि द्वारा दोस्तों चंद्रगुप्त मौर्य अपने प्राणों को त्याग देते हैं। एसएससी सीजीएल दो हज़ार अठारह के एग्जाम में और सीएचएसएल और यूपीएसआई में पूछा गया।
ठीक है, याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट। अब देखिए नोट करके लिख लेंगे कि मुद्रा राक्षस दोस्तों पुस्तक है किसकी? विशाख दत्त की। मुद्रा राक्षस पुस्तक विशाख दत्त की है। इसमें चंद्रगुप्त मौर्य को सत्ता में लाने का वर्णन मिलता है दोस्तों। ये भी एसएससी सीएचएसएल 2021 में पूछा गया। तो मुद्रा राक्षस भी दोस्तों किससे संबंधित है? चंद्रगुप्त मौर्य से, ठीक है। इनको सत्ता में लाने का वर्णन किया गया, ये आपके एसएससी सीएचएसएल में पूछा गया। चलिए तो चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में देख चुके हैं। अब इनके पुत्र आएंगे बिंदुसार। बिंदुसार का कार्यकाल कितना होता है दोस्तों? दो सौ अट्ठानबे ईस्वी से लेकर ईसा पूर्व से लेकर के दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व तक। इनके पिता का नाम चंद्रगुप्त मौर्य था, ये हमने बता दिया। अब देखिए बिंदुसार के दो पुत्र होते हैं। पुत्र क्यों? क्योंकि पुत्र बहुत इंपॉर्टेंट। एक का नाम था सुसीम, एक का नाम था अशोक, मोस्ट इंपॉर्टेंट अशोक, ठीक है। एसएससी जीडी में पूछा गया कि चंद्रगुप्त बिंदुसार के पुत्र का नाम क्या था? अशोक, ठीक है। और दोस्तों बिंदुसार को और किस नाम से जानते हैं दोस्तों? अमित्रघात। देखिए बिंदुसार को हम अमित्रघात के नाम से जानते हैं, ये यूपी पीसीएस 2015 पूछा गया। इसके अलावा सिंहसेन कहते हैं, वारिसार कहते हैं, भद्रसार कहते हैं और सिंहसेन कहते हैं ना। तो इनके कई सारे अन्य नाम भी है, इनको याद रखेंगे। इसमें अमित्रघात पूछा जाता। इनके भी प्रधानमंत्री दोस्तों चाणक्य ही हुए, याद रखेंगे। और दोस्तों आपको बता दें कि बिंदुसार की रुचि आजीवक, ठीक, आजीविक संप्रदाय से थी, ठीक, यानी कि इसने अपने आजीविक संप्रदाय को अपनाया। दोस्तों ये क्वेश्चन आपके कंबाइंड टेक्नीशियन एग्जाम 2023 में पूछा गया। बिंदुसार किस दोस्तों संप्रदाय में रुचि रखता था? तो आजीविक संप्रदाय में, ठीक है, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए उसके बाद बात करते हैं दोस्तों, आपको बता दें कि दोस्तों एथोनियस के अनुसार क्या कहा गया था कि एथोनियस के अनुसार बिंदुसार सीरिया के राजा एंडियोकोस, है ना, एंडियोकस से क्या बोलता है दोस्तों, याद रखेंगे कि देखिए एथोनियस के अनुसार क्या होता है कि बिंदुसार सीरिया के राजा एंटियोकस, है ना, एंटियोकस से क्या मांगता, तीन चीजें मांगता, क्या? सूखी अंजीर, शराब और दार्शनिक। आपको बता दें कि दार्शनिक को छोड़कर दोस्तों दो चीजें भिजवा भी देता है कौन? बिंदुसार को, ठीक है। आपको बता दें कि सीरिया के, अब देखिए यहां पढ़िएगा कि सीरिया के साथ साथ एंटियोकस प्रथम ने डायमेकस नामक व्यक्ति को बिंदुसार के दरबार में राजदूत के रूप में भेजा। दोस्तों किसको भेजा? तो डायमेकस। आपसे पूछेगा क्वेश्चन कि डायमेकस किसके दरबार में आया था? तो बिंदुसार के, ठीक है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट। डायमेकस किसके दरबार में आया था दोस्तों? बिंदुसार के। और देखिए इसके यहां दो आए थे, ठीक है। और याद रखेंगे दोस्तों कि मिस्र के शासक जिसका नाम क्या था? फिलाडेल्फस, क्या? फिलाडेल्फस टॉलमी द्वितीय, ठीक है, याद रखेंगे मिस्र के शासक फिलाडेल्फस टॉलमी द्वितीय दोस्तों, इन्होंने भी डायोनिसियस, क्या नाम था? डायोनिसियस नामक राजदूत भेजा था। यानी दो राजदूत आए, डायमेकस और डायनो डायोनिसियस, ठीक है, दो राजदूत आए हैं आपके किसके दरबार में? बिंदुसार के, इसको याद रखेंगे। और ये दोस्तों एसएससी सीपीओ 2018 में पूछा भी गया, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे भी याद रखेंगे कि इसके समय, किसके? बिंदुसार के समय तक्षशिला पर दोस्तों अशांति फैलती है, जिसे दबाने के लिए सुसीम को भेजा जाता है, ठीक है। सुसीम को भेजता है कौन? आपका बिंदुसार। दोस्तों ये एसएससी जीडी 2017 में क्वेश्चन ये पूछा भी गया था, किसके समय दोस्तों तक्षशिला विद्रोह होता है? तो दोस्तों किसके समय होगा? आपके बिंदुसार, ठीक है। बिंदुसार कौन थे? तो अशोक के पिताजी थे, ठीक है। चलिए याद रखेंगे बहुत ही शानदार तरीके से, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अब दोस्तों अशोक महान, द ग्रेट अशोका के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है, याद रखें।
समझ गए? देखिए पहले कौन हुए? चंद्रगुप्त मौर्य हुए। चंद्रगुप्त मौर्य के बाद दोस्तों कौन उनके पुत्र? बिंदुसार हुए। बिंदुसार के पुत्र कौन हो गए? अशोक महान। ठीक है, अशोक महान का शासनकाल कितना था? तो दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व से लेकर के दो सौ बत्तीस ईसा पूर्व तक। ठीक है, आपको बता दें कि दोस्तों ये कौन थे? तो आपको बता दूं मैं कि ये चंद्रगुप्त मौर्य के पोते थे, बिंदुसार के पुत्र थे। ठीक है, चलिए, और इनके गुरु कौन हो दोस्तों? तो आपको बता दें कि राधा गुप्त इनके गुरु थे। देखिए इनके पिताजी और इनके दादाजी के गुरु कौन थे? तो चाणक्य थे। अब दोस्तों इनके गुरु कौन है? राधा गुप्त हो गए, यानी चाणक्य के पोते जो थे वो इनके गुरु बन गए। ठीक है, इनके माता पिता कौन थे? देखिए सुभद्रांगी और बिंदुसार इनके माता पिता थे। इनके अन्य नाम यानी अशोक महान के अन्य नाम क्या थे? देवनाम प्रिय और प्रियदर्शी भी कहते थे। ठीक है, ये आपके UPSSSC PET 2022 में अभी दोस्तों पेट का एग्जाम जो हुआ था पिछला, उसमें पूछा गया था कि देवनाम प्रिय दोस्तों किसका नाम है या प्रियदर्शी किसका नाम है। ठीक, और एमपी पीसीएस 2016 में भी पूछा गया। ठीक है, इनके दोस्तों घट इनके समय की दोस्तों सबसे अच्छी घटना क्या थी? कलिंग युद्ध। ठीक है, याद रखेंगे कलिंग युद्ध। दोस्तों आपको बता दें कि इनका जब राज्याभिषेक होता उसके तुरंत दोस्तों आठ साल बाद दो सौ इकसठ ईसा पूर्व दोस्तों एक युद्ध लड़ते बहुत भयंकर। ये दोस्तों आपको डेट याद रखने बहुत इंपॉर्टेंट, दो सौ इकसठ ईसा पूर्व, देखिए ईस्वी नहीं ईसा पूर्व। ठीक है, आपको याद रखना है कि कलिंग युद्ध दोस्तों राज्याभिषेक के आठ वर्ष बाद यानी दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग युद्ध कहाँ दोस्तों? उड़ीसा के पदम नाम, दोस्तों उड़ीसा में पड़ा था कलिंग। ठीक है, किसके साथ? उड़ीसा के पदम नाम नामक राजा के साथ होता दोस्तों। इसका उल्लेख कहाँ मिलता? तेरहवें शिलालेख में दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट। आपसे क्या क्या पूछेगा? पहली चीज कलिंग दोस्तों किसके बीच हुआ? तो उड़ीसा के पदम नाम के बीच। कहां पड़ता है कलिंग वर्तमान में? उड़ीसा में। कितने साल के थे तब, मतलब कितने साल हुए थे इनको गद्दी बैठे दोस्तों? आठ साल हुए थे। कब हुआ था? दो सौ इकसठ ईसा पूर्व। किस शिलालेख द्वारा पता चलता? तेरहवें शिलालेख द्वारा। ठीक है, और कलिंग की राजधानी क्या थी? तोसली थी उस समय। ठीक है, और आपको बता दें कि कलिंग युद्ध में दोस्तों भयानक रक्तचाप होता है, यानी बहुत से लोग मारे थे दोस्तों। आपको बता दें कि सम्राट अशोक ने कलिंग युद्ध के बाद भेरी घोष, यानी भेरी घोष क्या होता है दोस्तों? युद्ध नीति, युद्ध नीति को भेरी घोष बोलते हैं, को दोस्तों चेंज करके धम्म घोष बदल लिया, यानी कि शांति की नीति अपना ली, जिसी कारण दोस्तों ये महान हो गए। ठीक है, आपको बता दें कि इन्होंने युद्ध युद्ध करना छोड़ दिया। और आपको बता दें अशोक ने धम्म की अवधारणा को लोकप्रिय बनाया। दोस्तों ये क्वेश्चन आपका एसएससी जीडी 2022 में पूछा गया कि किसने धम्म की अवधारणा को लोकप्रिय बनाया? अशोक ने। और इसके बाद दोस्तों ये बौद्ध धर्म को अपना लेते हैं। ठीक, और ये क्वेश्चन आपके बहुत बार एग्जाम में पूछा गया कि अशोक को बौद्ध भिक्षुक किसने दोस्तों इनकी दीक्षा दी थी? तो आपको बता दें अशोक को बौद्ध भिक्षुक उपगुप्त ने इनको शिक्षा दी थी, किसकी? बौद्ध धर्म की। ठीक है, यूपीएसआई 2021 में पूछा गया। और आपको मैं ये चीज बता दूं कि दोस्तों अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए अपनी पुत्री, पुत्र और पुत्री, पुत्र का नाम क्या था? महेंद्र नाम था, और पुत्री का नाम संघमित्रा था। इनको दोस्तों श्रीलंका भेजते, ये भी आपके आरआरबी ग्रुप डी 2018 में पूछा गया। आपसे पूछ सकता है कि अशोक की पुत्री का नाम क्या था? संघमित्रा। ठीक है, तो याद रखेंगे अशोक दोस्तों बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए अपनी पुत्री संघमित्रा और पुत्र महेंद्र को दोस्तों कहाँ भेजते? श्रीलंका भेजते हैं। ठीक है, और अशोक महान की मृत्यु तीन सौ बत्तीस ईसा पूर्व में हो जाती है, एसएससी जीडी 2022 में पूछा गया।
और एक चीज याद रखेंगे, अशोक ने बराबर की पहाड़ियों में चार गुफाएं बनवाई थी, ये भी आपके आरआरबी ग्रुप डी में पूछा गया, उनके नाम क्या क्या थे? पहला नाम कर्ण था, दूसरा विश्व झोपड़ी, तीसरा सुदामा गुफा गुफा और चौथा चौपार था। दोस्तों ये चार बराबर की पहाड़ियों में दोस्तों गुफाएं बनवाई थी इन्होंने, ठीक है, याद रख लेंगे। चलिए अगला देखते हैं, सांची के स्तूप पर निर्माण भी दोस्तों मध्य प्रदेश में करवाया, ये आपके एसएससी जीडी 2022 में और एसएससी सीजीएल 2021 में पूछा गया। सांची के स्तूप कहाँ, पहली चीज मध्य प्रदेश में किसने निर्माण कराया? अशोक के समय में, ठीक है। चलिए याद रखेंगे बहुत ही शानदार तरीके से। अगला है कि अशोक प्रथम, देखिए अशोक प्रथम भारतीय सम्राट का, देखिए अशोक प्रथम भारतीय सम्राट हुआ जिसने दोस्तों अपने अभिलेखों की सहायता सीधे जनता को, अपनी प्रजा को दोस्तों संबोधित किया। इसने क्या किया, सीधा अभिलेख लगाने शुरू कर दिया, अभिलेख लिखाने शुरू कर दिया, जिससे दोस्तों जनता पढ़ती थी और कहता था कि जनता हमारी प्रजा है, यानी हमारे पुत्र समान है, यानी कि यानी कि उनको दोस्तों जो जनता थी, इनकी प्रजा थी, उसको पुत्र समान, मतलब कि अपने बेटे समान प्यार करते थे ना। तो इन चीज़ों को दोस्तों बहुत ही बड़ा प्रभाव पड़ता था जनता पे, ठीक है। आपको बता दें कि चंद्रगुप्त मौर्य को दोस्तों शिलालेखों के जनक कह सकते हैं, मतलब कह सकते हैं कि प्रचलन सबसे पहले चंद्रगुप्त, सॉरी चंद्रगुप्त मौर्य है, अशोक है ना, थोड़ा सा मिस्टेक हो गई है कि दोस्तों याद रखेंगे भारत में शिलालेखों का सर्वप्रथम प्रचलन किसके द्वारा हुआ, अशोक द्वारा, ठीक है। तो अशोक द्वारा दोस्तों आपको बता दें कि जो ज्ञात भाषा में है दोस्तों चौदह शिलालेख लिखवाए, सात स्तंभ लेख और तीन गुहा लेख, ठीक है, सात स्तंभ लेख, चौदह शिलालेख और तीन गुहा लेख। तो चलिए सात स्तंभ लेख के बारे में आपको बताते हैं। पहला है दिल्ली टोपरा, देखिएगा दिल्ली टोपरा दोस्तों स्तंभ लेख क्या है इसके बारे में तो आपको बता दें इसे उत्तर प्रदेश के सहारनपुर में दोस्तों, इसको सहारनपुर से दोस्तों फिरोज शाह तुगलक दोस्तों दिल्ली लेकर के आ गया। पहले दोस्तों कहाँ था, सहारनपुर यानी टोपरा में, ठीक है। वहां से फिरोज शाह तुगलक दोस्तों उखाड़ के, यानी वहां से निकलवा के दोस्तों इसे कहाँ लेकर के आ गए, दिल्ली में लेकर के आ गए। ये आपके आरआरबी ग्रुप डी में पूछा गया। तो दिल्ली टोपरा दोस्तों, ठीक है। दूसरा था दिल्ली मेरठ। आपको बता दें कि दोस्तों एक मेरठ में लगवाया था स्तंभ लेख दोस्तों, जिसको उखड़वाया किसने, फिरोज शाह तुगलक ने उखड़वा के दोस्तों फिर से इसको दिल्ली लाया। देखिए फिरोज शाह तुगलक दोस्तों दो अभिलेखों को, दो स्तंभ लेखों दोस्तों उखड़वा के दिल्ली लेकर आ गया, ठीक है। तीसरा दोस्तों लौरिया राज दोस्तों ये बिहार के चंपारण में था। तो चौथा दोस्तों लौरिया नंदनगढ़ दोस्तों ये भी बिहार के चंपारण में, इसमें दोस्तों मोर का चित्र मिला था। और दोस्तों पांचवा रामपुरवा हो गया, बिहार के चंपारण में दोस्तों स्थित था। और छठा दोस्तों प्रयाग, ये याद रखेंगे। देखिए ये पहले कौशाम्बी में था, फिर दोस्तों इसको अकबर उखाड़वा के कहाँ ले आता, प्रयागराज में, ठीक है, तो याद रखेंगे। और सातवां दोस्तों कौन सा था, स्तंभ लेख सारनाथ में। दोस्तों जो स्तंभ लेख है सारनाथ में बहुत ही चर्चित है, ठीक है, याद रखेंगे सारनाथ दोस्तों, यहीं से अशोक स्तंभ चिन्ह लिया गया, ठीक है, ये चीज पता होगा आपको। अब देखिए याद रखेंगे अशोक के अभिलेखों खोज किसने की, तो टी फैंथेलर ने की दोस्तों सत्रह सौ पचास ईस्वी में। याद रखेंगे अशोक के अभिलेखों की खोज किसने की, टी फैंथेलर ने। और दोस्तों अशोक के अभिलेखों को पढ़ा किसने, तो जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा दोस्तों अठारह सौ सैंतीस में। ये आपके यूपी पीसीएस दो हजार सोलह में पूछा गया।
ठीक है, अब देखिए आपसे पूछा जाएगा कि अशोक जी अशोक जी ने दोस्तों जो अभिलेख लिखे थे उनकी लिपि कौन सी थी। दोस्तों आपको बता दें कई लिपियों में उन्होंने लिखा, कौन कौन सी लिपि थी तो मैं आपको बता दूं कि भारत में दोस्तों वो ब्राह्मी लिपि में लिखी गई। ठीक है, ब्राह्मी लिपि को हम दोस्तों आ, सभी लिपियों के जनक भी मानते हैं ना, मतलब कि यहीं से ब्राह्मी लिपि से ही देवनागरी लिपि वगैरह निकली है। ठीक है, और पाकिस्तान में दोस्तों अभिलेख मिले वो खरोष्ठी लिपि में लिखी गई। और दोस्तों अफगानिस्तान में जो अभिलेख मिले वो अरमाइक लिपि में लिखी गई। और दोस्तों एशिया माइनर यानी तुर्की वगैरह में जो जो अभिलेख मिले वो ग्रीक लिपि में लिखी गई थी। ठीक है, तो याद रखेंगे इन्होंने कई लिपियों का प्रयोग किया, जैसे भारत के लिए ब्राह्मी लिपि, पाकिस्तान के लिए खरोष्ठी लिपि और अफगानिस्तान में जो इनके अभिलेख मिले वो अरमाइक लिपि में, और उसके अलावा एशिया माइनर में दोस्तों तुर्की लिपि, तुर्की में दोस्तों ग्रीक लिपि में इन्होंने लिखा था। ठीक है, चलिए अब दोस्तों एक चीज और याद रखेंगे कि दोस्तों गुर्जरा, मास्की, नेट्यूर और उद्गोलम, ये दोस्तों क्यों फेमस है आपको बता दें कि गुर्जरा एक अभिलेख था, मास्की था, नेट्यूर था और उद्गोलम, ये चार अभिलेख ऐसे थे जिसमें दोस्तों अशोक का नाम वास्तविक नाम मिलता है तथा अन्य सभी अभिलेखों में अशोक का नाम देव नाम प्रिय मिलता है। देखिए याद रखेंगे, देखिए अशोक ने बहुत सारे अभिलेख लिखे मगर दोस्तों अशोक का नाम अशोक नहीं मिलता है, केवल चार ही ऐसे दोस्तों अभिलेख थे जिनमें अशोक का नाम अशोक मिला। ठीक है, यानी कि अशोक सम्राट का नाम अशोक मिला है किसमें, चार अभिलेखों में, गुर्जरा, मास्की, नेट्यूर और उद्गोला में। इसके अलावा दोस्तों किसी भी अभिलेख में अशोक का नाम अशोक नहीं मिलता, अशोक का नाम हर जगह क्या मिलेगा, देवनाम प्रिय प्रियदर्शी मिलेगा। ठीक है, याद रखेंगे, ये आरआरबी ग्रुप डी में पूछा गया और यहाँ से क्वेश्चन बनते भी हैं कि किस अभिलेख में अशोक का नाम अशोक मिला दोस्तों, अशोक का वास्तविक नाम मिलता है दोस्तों गुर्जरा, मास्की, नेट्यूर और उद्गोलम से गुर्जरा और मास्की ज्यादा पूछे जाते हैं। ठीक है, और आपको बता दें अशोक को प्रियदर्शी के नाम जानते हैं, एसएससी जीडी दो हजार बाईस में पूछा गया। और श्रीनगर को दोस्तों किसने बसाया, अशोक ने ही श्रीनगर शहर को भी बसाया दोस्तों, ये भी आपके एसएससी जेई 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है। ठीक है, तो आपने बहुत ही शानदार तरीके से अशोक के बारे में पढ़ रहे हैं दोस्तों। अब देखिए अशोक के जो चौदह शिलालेख थे उनके बारे में देख ले कि किस शिलालेख में क्या कहा गया। ठीक है, देखिए प्रथम शिलालेख में क्या कहा गया कि पशु बल की निंदा की गई, यानी पशुओं को मारना नहीं है, सभी मनुष्य मेरी संतान है, सभी के सभी जो मनुष्य हैं वो हमारी संतान स्वरूप है। ठीक है, दूसरे में लोक कल्याणकारी कार्य के बारे में बात किया गया, जैसे कि पशु मनुष्य दोस्तों चिकित्सा इनके लिए दोस्तों डॉक्टरी करना। ठीक है, और तीसरे में दोस्तों युक्त रज्जुक और प्रादेशिक अधिकारियों का दौरा बताया गया, यानी कि ये लोग क्या करते हैं दोस्तों आपके यहाँ दौरा करते थे, देखते थे आपकी प्रॉब्लम क्या है। ठीक है, चौथे में धम्म के उद्घोष के बारे में बात किया गया है। पांचवें में दोस्तों धम्म महापात्रों की नियुक्ति के विषय में दोस्तों बात की गई है। छठे में आत्मनियंत्रण की शिक्षा के बारे में बात की गई है। सातवें में दोस्तों सभी संप्रदायों के लिए सहिष्णुता, मतलब आप किसी भी संप्रदाय को मान सकते हैं, किसी भी धर्म धर्म को अपना सकते हैं। आठवें में सम्राट की धर्म यात्रा को उल्लेख दोस्तों, कहाँ पे सम्राट अशोक दोस्तों कहाँ कहाँ गए हैं, धर्म यात्रा कहाँ कहाँ निकाली दोस्तों उसके बारे में आपको आठवें शिलालेख में मिल जाएगा। ठीक है, बात करते हैं नौवें शिलालेख की, तो इसमें धम्म समारोह की चर्चा की बात की गई और दसवें में धम्म नीति की श्रेष्ठता पर बल दिया गया और ग्यारहवें में दोस्तों धम्म नीति की व्याख्या की गई और बारहवें में स्त्री महामात्र की चर्चा भी की गई। और तेरहवां शिलालेख दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसमें दोस्तों कलिंग युद्ध का वर्णन किया गया। यूपीएसआई 2021 में कई बार ये पूछे जा चुके हैं दोस्तों और ये क्वेश्चन आपका बहुत बार पूछा गया, ठीक है। चलिए, और चौदहवें शिलालेख में क्या है, तो अशोक का जनता के प्रति कैसा धार्मिक रवैया था उसके बारे में बताएगा। तो चौदह शिलालेख दोस्तों आपको मिले, जिनमें से तेरहवां शिलालेख सबसे इंपॉर्टेंट है। सबसे बड़ा शिलालेख कौन सा, तेरहवां है, और सबसे छोटा शिलालेख कौन सा है, रुमनदेई शिलालेख ना, रुमनदेई शिलालेख सबसे छोटा शिलालेख है। अब देखिए एक चीज और याद रखेंगे कि सर ए कुहना अभिलेख दोस्तों द्विभाषी था। देखिए सर ए कुहना एक अभिलेख था जो कि दो भाषी था दोस्तों, दो भाषा में लिखा गया, कौन कौन से लिपि में, तो अरमाइक और यूनानी, ठीक है। याद रखेंगे, आपसे पूछ सकता है कि कौन सा अभिलेख दोस्तों द्विभाषी था, तो सर ए कुहना अभिलेख दोस्तों द्विभाषी था जिसमें अब अरमाइक लिपि और यूनानी भाषा का प्रयोग किया गया। एस एस सी सीजीएल 2021 में पूछा गया, ठीक है। अब दोस्तों अशोक का एकमात्र शिला रूप चित्र कंगन हल्ली में पाएगा दोस्तों, याद रखेंगे अशोक का एकमात्र शिला चित्र रूप चित्र ना, शिला रूप चित्र कहाँ मिला, कहाँ मिला है, तो कंगन हल्ली में दोस्तों एसएससी जीडी दो हजार सोलह में पूछा गया। अब देखिए पुराणों के अनुसार दोस्तों अशोक के बाद कौन कौन आया, अशोक के बाद दोस्तों कुणाल आया, कुणाल के बाद दोस्तों बंधुपालित आया जो कि कुणाल का पुत्र था, उसके बाद इंद्रपालित आया, बंधुपालित का पुत्र था, फिर दोस्तों दसोन आया जो इंद्रपालित का पुत्र था, और फिर दोस्तों दशरथ आया, दसोन का पुत्र था, फिर संप्रीति आया दोस्तों जो कि क्या था, दशरथ का पुत्र था, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों सालिसूक आता है, फिर देवधर्मन आता है, फिर शतधनुष आता है दोस्तों जो देवधर्मन का पुत्र होता है, और दोस्तों उसके बाद अंतिम शासक आते हैं बृहद्रथ। तो आपको यहाँ पे याद रखना है कि बृहद्रथ दोस्तों क्या था, अंतिम शासक। आपसे बहुत बार पूछा गया कि मौर्य वंश के अंतिम शासक कौन हुए, तो बृहद्रथ हुए दोस्तों। आपको बता दें मौर्य वंश का अंतिम शासक बृहद्रथ था, ये आपके एसएससी जीडी दो हजार बाईस में पूछा गया और यूपीएसआई दो हजार इक्कीस में पूछा गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे होता क्या है कि बृहद्रथ की हत्या दोस्तों पुष्यमित्र शुंग द्वारा करके दोस्तों शुंग वंश की स्थापना कर दी जाती है, ये आपके यूपीएसआई में पूछा गया है। और याद रखेंगे कौटिल्य ने मौर्य प्रशासन के अध्यक्षों को विभिन्न विभागों में अधीक्षकों के रूप में उल्लिखित किया, यानी हर विभाग का एक अलग अलग अध्यक्ष होता था दोस्तों। ये आपके एसएससी सीजीएल 2021 में पूछा गया क्वेश्चन है। और दोस्तों आपको बता दें कि मौर्य वंश में ग्रांड ट्रंक रोड, जिसको आप जीटी रोड कहते हैं, उस समय दोस्तों ये मौजूद था। मौर्य वंश में जीटी रोड को उत्तरा उत्तरा पथ कहते थे, याद रखेंगे ये एसएससी सीपीओ 2020 में पूछा गया। और याद रखिएगा कि दोस्तों मौर्य वंश साम्राज्य में क्या होता था, कंटक शोधन कहते थे। क्या होता था, देखिए मौर्य साम्राज्य में कंटक शोधन नामक एक प्रकार का दरबार प्रचलित था दोस्तों। कंटक सो, सो, जो कंटक शोधन था ये एक प्रकार का दरबार था। ये एसएससी सीजीएल 2021 में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये चीजें आपको याद रखना बहुत ही शानदार तरीके से दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन तरीके से।
ठीक है, चलिए अब मैं एक चीज़ और आपको बता दूं दोस्तों, अगर आप कनिष्ठ सहायक की तैयारी हमारे साथ करना है तो दोस्तों जुड़ सकते हैं हमारे साथ। दोस्तों ये मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपये में आपको ये बैच मिल जाएगा। कैसे दोस्तों आपको, तो आप इस नंबर पे किसी प्रकार की जानकारी ले सकते हैं, व्हाट्सअप करके या कॉल करके हमसे पता कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, और ये हमारा रेडियो ऑपरेटर का दोस्तों बैच है, समर्पण बैच, जिसमें आपको तीनों प्रकार की क्लासेस मिल जाएंगी, चाहे वो आप हेड ऑपरेटर के लिए ले, असिस्टेंट ऑपरेटर या वर्कशॉप, तीनों में काम करेगा। तीनों की साइंस हम पढ़ाएंगे इसी में, ठीक है। मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपये में आपको इसमें दोस्तों आपको मैथ और रीजनिंग नहीं मिलेगी, यानी जीएस और साइंस, स्टैटिक, हिंदी सब कुछ मिल जाएगा। बाकी दोस्तों आप समझ सकते हैं तीन सौ निन्यानवे रुपये में दोस्तों ये चीज़ें आपको मिलने वाली हमारे ऐप पर। Thank you, धन्यवाद। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।